दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं दो शेयर्स के बारे में, जिसके अंदर आपको आने वाले टाइम में काफ़ी ज़्यादा रिटर्न्स देखने को मिल सकता है, क्योंकि ये दोनों मार्केट लीडर कंपनियाँ हैं और यहाँ पर आपको फ्यूचर में मल्टीबैगर रिटर्न्स देखने को मिल सकते हैं। मैं बात कर रहा हूँ डिक्सॉन टेक्नोलॉजी के बारे में और साथ ही साथ बात करने वाला हूँ पेटीएम के बारे में। डिक्सॉन टेक्नोलॉजी, जहाँ पर आज के दिन आपको इस शेयर के अंदर साढ़े तीन परसेंट तक की शानदार तेजी देखने को मिल रही है और इसके पीछे एक बहुत बड़ी वजह निकल कर आई है। साथ ही साथ इकतीस हजार करोड़ रुपए के मार्केट कैपिटलाइजेशन वाली कंपनी आपको फ्यूचर में लगभग दस हजार रुपए तक के भी यहां पर टारगेट प्राइस देखने को मिल सकती है। तो बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उसके पहले यदि आपने चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। डिक्सॉन टेक्नोलॉजीज के रिटर्न्स की बात करें तो पिछले एक साल में इस शेयर्स ने एक सौ उनतीस परसेंट तक के मल्टीबैगर रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को बनाकर दिए हैं। अगर हम डिक्सॉन का मैक्सिमम चार्ट पैटर्न भी देखें तो यहाँ पर मैक्सिमम के चार्ट पैटर्न में कंपनी ने लगभग आठ सौ चौरासी परसेंट तक के मल्टीबैगर रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को बनाकर दिए हैं। वहीं आज के दिन जो हमें डिक्सॉन के अंदर सबसे बड़ी न्यूज़ आते हुए देखने को मिल रही है, आप देख सकते हैं Acer India and Dixon Technologies partner to manufacturing five lakh laptops annually. तो यहाँ पर एसर इंडिया और डिक्सॉन टेक्नोलॉजीज के बीच में हमें एक शानदार पार्टनरशिप होते हुए देखने को मिल रही है और ये पार्टनरशिप काय के लिए हुई है, कंपनी हर साल पाँच लाख लैपटॉप्स की मैन्युफैक्चरिंग यहाँ पर करने वाली है एसर के साथ में मिलकर। जिस न्यूज़ के बाद आपको आज के दिन डिक्सॉन के अंदर लगभग साढ़े तीन परसेंट तक की शानदार तेजी देखने को मिल चुकी है। कंप्लीट न्यूज़ भी आप यहां पर देख सकते हैं। Taiwan, Taiwanese IT hardware firm Acer has roped in domestic electronic manufacturing services firm Dixon Technologies for making its laptops in India. Both companies said in a joint statement on Wednesday. तो वेडनेसडे के दिन कंपनी ने, दोनों कंपनियों ने एक जॉइंट स्टेटमेंट साइन किया है और इसका बेनिफिट एसर को तो मिलेगा ही मिलेगा, साथ ही साथ डिक्सॉन के शेयर होल्डर्स को भी काफ़ी ज़्यादा मिलने वाला है। आनंद राठी ने डिक्सॉन टेक्नोलॉजीज को लेकर यहां पर नए टारगेट प्राइस इशू किए हैं। यदि आपने डिक्सॉन के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो पाँच हज़ार नौ सौ छत्तीस रुपये तक के टारगेट प्राइस यहां पर आनंद राठी की तरफ से शॉर्ट टर्म के डिक्सॉन के सेट किए गए हैं। पिछले एक साल में बहुत ही शानदार रिटर्न्स हमें डिक्सॉन की तरफ से देखने को मिले हैं और साथ ही साथ कंपनी की स्ट्रेंथ की बात करें तो कंपनी कंटिन्यूसली एक गुड क्वार्टर रिजल्ट मेंटेन करते हुए आ रही है। साथ ही साथ कंपनी के अगर सी ए जी आर रेशियो की बात करें तो वो भी काफ़ी हेल्दी हमें देखने को मिलता है और कंपनी की सेल्स ग्रोथ के अंदर हमें पिछले दस साल में लगभग अट्ठाईस परसेंट तक की शानदार ग्रोथ देखने को मिल रही है।
डिक्सन टेक्नोलॉजीज की ईयरली परफॉर्मेंस की भी बात करी जाए तो वहां पर भी नंबर हमें काफ़ी इंप्रूवमेंट वाले देखने को मिल रहे हैं। मार्च 2021 में कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट हमें लास्ट ईयर के कंपैरिजन में काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज होते हुए देखने को मिला है। वहीं अगर नेट प्रॉफिट की भी बात करें तो नेट प्रॉफिट के अंदर भी हमें शानदार ग्रोथ देखने को मिल रही है। बात करें डिक्सन टेक्नोलॉजीज के रिजर्व एंड बोरोइंग्स के बारे में तो कंपनी एक हेल्दी रिजर्व मेंटेन करते हुए चल रही है, जिसको देखते हुए आपको फ्यूचर में डिक्सन की तरफ से बोनस स्प्लिट जैसी बड़ी अनाउंसमेंट भी देखने को मिल सकती है। और बोरोइंग्स की बात करें तो कंपनी के ऊपर 202 करोड़ रुपए का अभी हमें कर्ज यानी कि कंपनी के ऊपर डेप्ट देखने को मिल रहा है। शेयर होल्डिंग्स पैटर्न की बात कर लेते हैं तो प्रमोटर्स का स्टेक यहाँ पर हमें सितंबर क्वार्टर में लगभग एक परसेंट से यहाँ पर माफ करिएगा मामूली सा यहाँ पर आपको करेक्शंस वाला देखने को मिल रहा है, लेकिन फॉरेन इन्वेस्टर और डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स ने भी यहाँ पर फॉरेन इन्वेस्टर्स ने प्रॉफिट बुकिंग करी है और डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स ने यहाँ पर अपने स्टेक को डिक्सन के अंदर इंक्रीज किया है। वहीं अगर पब्लिक इंस्टीट्यूशंस की बात करें तो यहाँ पर रिटेल इन्वेस्टर इस शेयर्स को लेकर काफ़ी बुलिश हमें देखने को मिल रहे हैं। तो ओवरऑल अगर आपने डिक्सन के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो यहाँ पर आप आने वाले लॉन्ग टर्म के लिए इस शेयर्स के अंदर लगभग 7000 प्लस तक के टारगेट लेकर चल सकते हैं। बात कर ले अनदर शेयर्स के बारे में जिसका नाम है पेटीएम या यूं कहें कि 197 कम्युनिकेशंस लिमिटेड, जहां पर रिसेंटली हमें कंपनी का आईपीओ आते हुए देखने को मिला है, लेकिन पेटीएम के आईपीओ के दो ट्रेडिंग सेशन में हमें लगभग 30 परसेंट तक की गिरावट देखने को मिली थी, लेकिन फाइनली अब हमें इसके अंदर अपवर्ड के मूवमेंट देखने को मिल रहे हैं। आज के दिन भी हमें पेटीएम के अंदर लगभग पौने दो परसेंट तक की शानदार तेजी देखने को मिल रही है। वहीं अगर पेटीएम के लिस्टिंग डे से अभी तक के रिटर्न्स की बात करें, यानी कि 18 नवंबर 18 नवंबर को हमें पेटीएम की लिस्टिंग देखने को मिली थी, तब से लेकर अभी तक हमें लगभग साढ़े चौदह परसेंट तक के शानदार रिटर्न पेटीएम की तरफ से देखने को मिल रहे हैं। लेकिन कह सकते हैं कि यहाँ पर रिटेल इन्वेस्टर्स के साथ में एक बहुत बड़ा ट्रैप हमें पेटीएम के थ्रू देखने को मिला है, यानी कि सबसे पहले तो हमें इसकी लिस्टिंग बहुत नेगेटिव देखने को मिलती है, जिस कारण से रिटेल इन्वेस्टर यहाँ पर लॉस बुक करके बाहर हो जाते हैं। लेकिन यहाँ पर अगर आप हमारे चैनल के साथ जुड़े हुए हैं तो हमने आपको बताया भी था कि आपको यहाँ पर अपने माल को नहीं बेचना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर आपके साथ एक ट्रैप हो रहा है। पेटीएम की शेयर प्राइस आप डेफिनेटली बढ़ेगी, क्योंकि कंपनी का जो मार्केट कैप्चर है वो बहुत ही स्ट्रांग है। तो आप देख सकते हैं ठीक दो ट्रेडिंग सेशन के बाद में ही हमें कंटिन्यूसली इसके अंदर तेजी देखने को मिल रही है और साढ़े चौदह परसेंट तक की शानदार मूवमेंट यहाँ पर देखने को मिल चुके हैं। अब बात करें कि अब आपको क्या स्ट्रेटेजी लेकर चलना है, तो पेटीएम अभी तो फंडामेंटली वीक हमें देखने को मिलती है, लेकिन जैसा कि मैंने आपको कहा कि इसका मार्केट कैप्चर बहुत ही स्ट्रांग है। आने वाले टाइम में ये कंपनी आपको बहुत शानदार रिटर्न्स बनाकर दे सकती है। साथ ही साथ कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन काफ़ी ह्यूज है, यानी कि एक लाख सोलह हज़ार पाँच सौ बासठ करोड़ रुपए का कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन है और पिछले एक साल के अंदर कंपनी ने काफ़ी शानदार मार्केट कैप्चर किया है। अगर हम यहाँ पर बात करें कि अगले दो दिन के अंदर पेटीएम के शेयर होल्डर्स के लिए क्या धमाका होने वाला है, तो हमें 27 नवंबर 2021 के दिन पेटीएम के फाइनेंशियल रिजल्ट यहाँ पर देखने को मिलने वाले हैं। रिजल्ट में कंपनी कुछ बड़े अनाउंसमेंट भी कर सकती है, तो इस डेट को आप बिल्कुल भी मिस मत करिएगा। जैसे ही पेटीएम के फाइनेंशियल रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएंगे, आपको हमारे यूट्यूब चैनल से अपडेट कर दिए जाएंगे। साथ ही साथ Telegram Channel से भी आपको सारी अपडेट शेयर करी जा रही है। यदि आपने अभी तक Telegram Channel को भी ज्वाइन नहीं कर रखा है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। पेटीएम की भी स्ट्रेंथ की बात करी जाए तो कंपनी ऑलमोस्ट आपको यहाँ पर डेट फ्री देखने को मिलती है, क्योंकि यहाँ पर कंपनी के जिस प्रकार से हमें रिजर्व देखने को मिलते हैं वहाँ पर कंपनी की जो बोरोइंग्स है वो बहुत ही ना के बराबर है, यानी कि पाँच सौ अट्ठासी करोड़ रुपए का कंपनी के ऊपर कर्ज है, लेकिन कंपनी के अगर आप रिजर्व देखेंगे तो छः हज़ार नौ सौ चौबीस करोड़ रुपए के कंपनी के पास एक हेल्दी रिजर्व यहाँ पर देखने को मिलते हैं, जिस कारण से आपको आने वाले टाइम में डिविडेंड और बोनस जैसी बड़ी अनाउंसमेंट भी पेटीएम के थ्रू भी देखने को मिल सकती है। तो यदि आपने डिक्सन टेक्नोलॉजीज और पेटीएम के अंदर Investment कर रखा है तो यहाँ पर आने वाले कुछ Trading सेशंस आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। पेटीएम के अंदर अगर आपने Investment कर रखा है तो फाइनेंशियल रिजल्ट डिक्लेयर होने के बाद में आप यहाँ पर डिसीजन ले सकते हैं कि आपको इस शेयर्स के अंदर अपनी पोजीशंस को कंटिन्यू रखना है या फिर प्रॉफिट बुक करके बाहर हो जाना है। डिक्सन के अंदर डेफिनेटली आप यहाँ पर पोजीशंस को लॉन्ग टर्म पर्पस से होल्ड करके चल सकते हैं, क्योंकि जैसा कि मैंने कहा आपको यहाँ पर डिक्सन की जो फेस वैल्यू है वो काफ़ी ज़्यादा हमें देखने को मिलती है, जिस कारण से आपको फ्यूचर में बोनस और स्प्लिट जैसी बड़ी अनाउंसमेंट भी डिक्सन की तरफ से देखने को मिल सकती है। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद है आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई होगी। फंडामेंटली कंपनियां दोनों स्ट्रॉन्ग है, आने वाले टाइम में काफ़ी अच्छे रिटर्न्स आपको दे सकती है। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड, स्टे अपडेटेड।